नमस्कार दोस्तो बैट और बॉल बड़ी चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे रवी चंदरम अश्विन जिन्ने आर अश्विन के नाम से भी जाना जाता है उनके क्रिकिट से जुड़े कुछ खास बाते और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ हैं गाइस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरू करना यहां आपको क्रिकिट और स्पोर्ट से जुड़े सारे अपडेट मिलते हैं वेस्ट इंडीज के खिलाफ डेब्यू शतक 2016 एंटी गुआना में वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट मैच में अश्विन और विराट कोली ने 168 रनों की साज़ेदारी की जिसमें अश्विन ने शतक बनाया लगातार 4 सीरीज में मैन ऑफ दी सीरीज 2016 अश्विन ने लगातार 4 टेस्ट सीरीज में मैन ओफ दी सीरीज का पुरुसकार जीतने वाले इतिहास के पहले क्रिकेटर बन गए जिसने बल्ले और गेन दोनों से उनके दवदवे को उजागर किया औस्टेलिया में एतिहासिक जीत दो हजार एकिस अश्विन ने औस्टेलिया में भारत की सीरीज जीत में महतपुन भूमी का निभाई खास कर सिडिनी टेस्ट में अपने शामदार बल्ले बाजी परदर्शन से जहां उन्होंने ड्रॉ सुनिश्चित करने के लिए दर्द के बावजूत बल्ले बाजी की 500 टेस्ट विकेट 2021 अश्विन 500 टेस्ट विकेट तक पहुचने वाले दूसरे सबसे तेज गेंदबाज बन गए जो उनकी निरंतरता और कोशल का परमाण है जोस बटलर का यादगार रन आउट 2019 आईपियल अश्विन ने आईपियल में तब स प्रिकेट की भावना पर विशेश बहस शिड गई दक्षिन अफ्रिका के खिलाफ 10 विकेट 2015 अश्विन ने नागपूर टेस्ट में 10 विकेट लिये जिससे भारत को दक्षिन अफ्रिका पर सीरीज जीतने में मदद मिली इंग्लैंड के खिलाफ मैच जीतने वाला परदर् सीरीज में अश्विन ने चिन्नई में उसी टेस्ट में 5 विकेट लिये और शतक भी बनाया जिससे भारत को वियापक जीत मिली कप्तानी शुरुवात 2016 अश्विन ने श्रीलंका के खिलाफ T20 मैच में भारत के लिए अपनी कप्तानी की शुरुवात की जहां उन्होंने 4 व वर्ल्ड कप 2014 वर्ल्ड कप में अश्विन का परदर्शन खासकर दक्षिन अफरिका के खिलाफ सेमी फाइनल में उनकी गेंदबाजी भारत के फाइनल तक के सफर में महतवपून रही गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करने चैनल को सब्सक्राइब करने थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो